हेलो लर्नर्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। Welcome to the YouTube session of GYANSTHALI classes. ये आपका डेली प्रैक्टिस सेशन है और बहुत अच्छे सेशंस चल रहे हैं। सेशन नंबर थ्री आज हम करने वाले हैं और बहुत कम लोग जुड़ रहे हैं क्लासेस से, शायद बहुत लोगों को पता नहीं है। अगर नहीं पता तो आप लोग बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में देखिए इन वीडियोज़ को, क्योंकि ये आपके आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चंस आप लोग के लेके आता हूँ। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी होते हैं और एमसीक्यू भी होते हैं। आज का सेशन कॉम्पेरेटिवली थोड़ा यहाँ पर कम समय लेगा आपका, तो इसलिए अच्छे से पूरे सेशन को देखिएगा। बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को। तो पहला प्रश्न हमारे सामने है, which of the following is a key to effective teaching behaviour, यानी इनमें से प्रभावी शिक्षण व्यवहार की कुंजी कौन सी है जो कि बहुत ही टीचिंग को बेहतर बनाने में मदद करती है, है ना। टीचिंग बिहेवियर हमें कैसा चाहिए? तो सबसे पहला है कि future mediated dialogue which help learner restructure what is being learn, यानी भविष्य मध्यस्थ संवाद जो शिक्षार्थियों को जो सीखा जा रहा है उसे पुनर्गठित करने में मदद करता है। तो एक एक ऑप्शन भी समझाते हुए चल रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर बेनिफिशियल तो ये हो सकता है, है ना, लेकिन ये प्राइमरी की नहीं है इफेक्टिव टीचिंग बिहेवियर के, क्योंकि ये ज़्यादा जो है ना वो ये रीस्ट्रक्चरिंग के ऊपर काम करने के लिए बात कर रहा है, लेकिन ओवरऑल इफेक्टिवनेस के बारे में बात नहीं कर रहा, तो ये तो नहीं होगा। अगला है eliciting clarification of an answer given by students, यानी छात्रों द्वारा दिए गए उत्तर का स्पष्टीकरण प्राप्त करना। देखिए एक यूजफुल टेक्निक है ये भी, लेकिन फॉर्मेटिव असेसमेंट का ये पार्ट होता है, ये जो होता है ना ये एफए का पार्ट होता है फॉर्मेटिव असेसमेंट का, लेकिन ये जो है ओवरऑल इफेक्टिव टीचिंग बिहेवियर को नहीं दर्शा रहा है, तो ये भी नहीं होगा। अगला है soliciting additional information about the response of students. तो देखिए ये मदद करता है आपको समझने में कि जो स्टूडेंट्स हैं, जो विद्यार्थी हैं, उनका रिस्पॉन्स जो है कैसा है, लेकिन ये ज़्यादातर इंटरेक्शन के बारे में है, overall effectiveness of teaching behaviour के बारे में नहीं है, ये भी नहीं होगा, है ना। अगला है promoting low error rate, high success, contributing to increase level of student self esteem and positive attitude, यानी कम त्रुटि दर, उच्च सफलता को बढ़ावा देना, छात्रों को आत्मसम्मान और सकारात्मक दृष्टिकोण के स्तर को बढ़ावा देने में योगदान है। तो की पूछ रहा है इफेक्टिव टीचिंग बिहेवियर का, तो यहाँ पर देखिए जब एक इंपॉर्टेंट इफेक्टिव टीचिंग के बारे में हम बात करते हैं तो हमारा फोकस होना चाहिए कि स्टूडेंट्स जो हैं उनको सक्सेस मिले, उनका सेल्फ स्टीम बूस्ट हो, पॉजिटिव एटीट्यूड आए उनके अंदर और ओवरऑल इफेक्टिव टीचिंग जो है ना उनके अंदर हो, और इसके लिए ओवरऑल इफेक्टिव जो है वो लर्निंग उनके अंदर हो और इफेक्टिव टीचिंग आप कर सको एज अ टीचर। तो ये जो है ना सेल्फ स्टीम का जो यहाँ पर एक पॉइंट दिया हुआ है, पॉजिटिव एटीट्यूड के बारे में बात किया गया है, तो इससे हमें ये समझ में आता है कि अगर हाई सक्सेस और लो एरर रेट रहता है तो उससे सेल्फ स्टीम और पॉजिटिव एटीट्यूड स्टूडेंट्स में उत्पन्न होता है, बढ़ता है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप इफेक्टिव टीचिंग बिहेवियर चाहते हो तो उसके लिए आपको इन चीज़ों को बढ़ावा देना होगा। तो यही इसका सही उत्तर होगा, चौथा, ये इसका करेक्ट आंसर है।
अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है जी I F stand for, बताइए जी I F का फुल फॉर्म आपको बताना है। पहला है ग्लोबल इंफॉर्मेशन फॉर्मेट, दूसरा है ग्राफिक्स इंफॉर्मेशन फॉर्मेट, तीसरा है ग्राफिक्स इंटरचेंज फाइल और चौथा है ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉन्ट। तो जिफ आपने नाम सुना होगा ना, एक छोटा सा ऐसे यहाँ पर वीडियो और फोटो के बीच का कोई चीज़ मान लीजिए, इसमें साउंड नहीं होता है और बहुत ही जल्दी जल्दी एक ही चीज़ को दिखाता है। मीम्स के लिए बहुत ज़्यादा इसको शेयर किया जाता है जिफ को, है ना। तो जिफ आपको मालूम है बहुत ही कम स्पेस भी लेता है ये, और ये जो है इसका फुल फॉर्म होता है graphics interchange format. Okay, graphics interchange format जो है क्या होता है, ये बिट मैप इमेज फॉर्मेट पे बेस्ड होता है और इसको यूज किया जाता है सिंपल ग्राफिक्स और एनिमेशन के लिए जिफ को। तो ये होगा ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अगला है which one of the following is not an operating system. बताइए निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम आपको मालूम ही है कि क्या होता है, हमने ऑलरेडी कंप्यूटर में पढ़ा हुआ है। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो आपके पूरे जो कंप्यूटर है या लैपटॉप है उसको रन करता है जो, वो ऑपरेटिंग सिस्टम है। वो एक सॉफ्टवेयर होता है जिसके ऊपर ये सारी चीज़ें जो है रन हो रही हैं। तो ऑपरेटिंग सिस्टम अगर इनमें से देखें तो देखिए जो सही होगा वो इसका करेक्ट आंसर ये होगा फायरफॉक्स, क्योंकि ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है और पूछा ही यहाँ पर गलत है, है ना। फायरफॉक्स का करेक्ट आंसर होगा। देखिए फायरफॉक्स जो है ना ये एक वेब ब्राउज़र है, याद रखिएगा। इंटरनेट ब्राउज करने के लिए जैसे आप गूगल क्रोम यूज़ करते होंगे या फिर एज यूज़ करते होंगे, फायरफॉक्स भी उनमें से ही एक है। मोजिला फायरफॉक्स का पूरा नाम रहता है। तो ये एक वेब ब्राउज़र है, ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। सन सोलरिस जो है ना ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसको सन माइक्रो सिस्टम्स ने डेवलप किया है। लाइनक्स जो है ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम है और ये जो है ना सपोर्ट करता है अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूशंस को भी। इसके ऊपर कोडिंग बहुत ज़्यादा होता है लाइनक्स के ऊपर। यूबुंटू नाम आपने सुना होगा अगर तो। और I B M A I X जो है ना ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसको आई बी एम ने डेवलप किया है, है ना। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा फायरफॉक्स। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के क्वेश्चंस लगातार पूछे जाते हैं। अब अगला है a good teacher must be, एक अच्छा शिक्षक कैसा होना चाहिए? साधन संपन्न और निरंकुश यानी रिसोर्सफुल एंड ऑटोक्रेटिक, साधन संपन्न और सहभागी यानी रिसोर्सफुल एंड पार्टिसिपेटिव, साधन संपन्न और आधिकारिक यानी रिसोर्सफुल एंड अथॉरिटेटिव, या फिर साधन संपन्न और प्रभावशाली यानी रिसोर्सफुल एंड डोमिनेंट। तो बताइए एक अच्छा शिक्षक कैसा होना चाहिए? अगर आप गुड टीचर के बारे में, एक अच्छे शिक्षक के बारे में बात करते हो ना, तो वहाँ पर ऑटोक्रेटिक कभी आ नहीं सकता, ये एक नेगेटिव वर्ड हो जाएगा। ऑटोक्रेटिक निरंकुश, देखिए जो अपने हिसाब से काम कर रहा है, है ना, क्योंकि ऑटोक्रेटिक टीचिंग क्या होता है, ये ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता है। और यहाँ पर जो है आप जो है खुद के हिसाब से ही चलते रहते हो, बिल्कुल ही लर्नर्स को की नीड क्या है, स्टूडेंट्स को क्या चाहिए, उनके डाइवर्स नीड्स क्या हैं, कौन-कौन सी ज़रूरतें हैं, उसको ध्यान में नहीं रखते हो। अगला है रिसोर्सफुल एंड पार्टिसिपेटिव, चलिए ठीक है, इसको देखेंगे। रिसोर्सफुल एंड अथॉरिटेटिव, तो देखिए अथॉरिटेटिव की जहाँ बात आती है, अथॉरिटी चलाने की बात आ जाती है, तो यहाँ पर जो है ना पॉजिटिव लर्निंग इन्वायरमेंट नहीं बनता है। अगर आप अथॉरिटी रखोगे और बच्चों को जो है डर लगने लगेगा आपसे, क्योंकि उनको लगेगा कि अगर सर से ये क्वेश्चन पूछा तो सर गुस्सा हो जाएंगे और ये, तो ये भी एक अच्छा टेक्निक नहीं है। रिसोर्सफुल तो सब में दिया ही है, और आपको डोमिनेट भी नहीं करना है, बल्कि आपको पार्टिसिपेट करना है। ओके, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा बी, साधन संपन्न और सहभागी। अभी के डेट में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कि आपको पार्टिसिपेटरी टेक्निक अपनाना होगा, आपको फैसिलिटेशन करना है, बच्चों की मदद करना है, ना कि उनको जो है लीड करना है, है ना। तो मदद आप कैसे करोगे? जब आप पार्टिसिपेट करोगे। तो इफेक्टिव टीचर्स जो होते हैं ना वो रिसोर्सफुल भी होते हैं और स्टूडेंट्स पार्टिसिपेशन को भी इनकरेज करते हैं कि स्टूडेंट्स भी पार्टिसिपेट करें, जो छात्र हैं वो भी जो है सहभागिता करें और टीचिंग लर्निंग का प्रोसेस तभी सुगम बनेगा, तभी जो है बेहतर बनेगा। तो एक गुड टीचर का यही होना चाहिए। अगला है which one of the following is the best method of teaching. बताइए इनमें से निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण की सर्वोत्तम विधि है? पहला है व्याख्यान विधि यानी लेक्चर मेथड, दूसरा है चर्चा विधि यानी डिस्कशन मेथड, तीसरा है डेमोन्स्ट्रेशन मेथड यानी प्रदर्शन विधि, और चौथा है क्वेश्चन आंसर मेथड यानी प्रश्न उत्तर विधि। अब आपको एक और क्वेश्चन यहाँ से दे देता हूँ कि बताइए क्वेश्चन आंसर मेथड जो है ना ये किसने दिया था, किसने प्रोपाउंड किया था इसको, कौन से यहाँ पर जो है वो एजुकेशनिस्ट थे या फिर फिलोसोफर थे, किन्होंने जो है ये दिया था क्वेश्चन आंसर मेथड। तो देखिए जब भी आप बात करोगे एक बेस्ट मेथड ऑफ टीचिंग का, तो वहाँ पर हमेशा याद रखिएगा कि पार्टिसिपेशन आपको ध्यान में देना है कि कहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहा है लर्नर और पार्टिसिपेशन कहाँ पे हो रहा है। अगर आप क्वेश्चन आंसर मेथड पूछ रहे हो तब भी पार्टिसिपेशन हो रहा है, और अगर आप डिस्कशन कर रहे हो तब भी पार्टिसिपेशन हो रहा है, है ना। लेक्चर मेथड में नहीं हो रहा है, व्याख्यान विधि जो है उसमें पार्टिसिपेशन नहीं हो रहा है, और डेमोन्स्ट्रेशन मेथड में जो है वो डेमोन्स्ट्रेट करके कुछ अगर दिखा दिया जाए तो इफेक्टिव तो है, लेकिन ये जो है ना इंटरैक्टिव नहीं है, तो इसलिए ये भी नहीं होगा, ये इंटरैक्टिव नहीं है, है? और क्वेश्चन आंसर मेथड जो है वो क्या है, बेनिफिशियल है, है ना। और ये जो है आपको क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करने में, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप करने में हेल्प करता है। और ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, तो इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा बी और डी, यानी कि यहाँ पर बी एंड डी, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। Okay, discussion method and question answer method, ये बेस्ट मेथड ऑफ टीचिंग माना जाता है। डिस्कशन मेथड में क्या होगा, आप डिस्कस करेंगे, उससे एक्टिव एंगेजमेंट बढ़ेगा, क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होगा, और सेम यहाँ पर भी critical thinking and problem solving skill develop होता है क्वेश्चन आंसर मेथड से। क्वेश्चन आंसर मेथड के प्रोपाउंड अगर हम देखें तो सोक्रेट्स, इसको सोक्रेटिक मेथड भी कहा जाता है या सुकरात विधि भी कहा जाता है, तो सोक्रेट्स ने इसको प्रोपाउंड किया था। अब अगला देखेंगे successful communication in classroom teaching is, कक्षा शिक्षण में सफल संचार क्या है। अगर आप टीचिंग कर रहे हो क्लासरूम में तो आप कब कहोगे कि आपका जो क्लासरूम टीचिंग है उसमें सक्सेसफुल कम्युनिकेशन हुआ है। पहला है परिपत्र यानी सर्कुलर, दूसरा है पारस्परिक यानी रेसिप्रोकल, तीसरा है दिशात्मक यानी डायरेक्शनल, और चौथा है प्रभावशाली यानी इन्फ्लुएंशियल। बताइए कौन सा जो है इनमें से सक्सेसफुल कम्युनिकेशन को दर्शाता है क्लासरूम टीचिंग में।
तो देखिए, जब भी हम बात करें सक्सेसफुल कम्युनिकेशन की तो वहाँ पर सही होगा, याद रखिएगा रेसिप्रोकल, पारस्परिक। क्यों? देखिए सर्कुलर में क्या होगा, कम्युनिकेशन एक वन वे डायरेक्शन को इम्प्लाई करेगा जो कि ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, है ना। रेसिप्रोकल में क्या हो रहा है, रेसिप्रोकल में कम्युनिकेशन में एक एक्सचेंज हो रहा है। यहाँ पर एक्सचेंज जब होगा तो संवाद होगा बच्चों में और शिक्षक में, यानी जो यहाँ पर विद्यार्थी हैं और शिक्षक हैं उन दोनों के बीच में संवाद होगा, एक्सचेंज होगा टीचर स्टूडेंट्स के बीच में, और इससे समझ बढ़ेगा, अंडरस्टैंडिंग बेटर होगा। वही अगर बात करें डायरेक्शनल की तो ये भी बात करता है एक वन वे फ्लो के बारे में, ये आइडियल नहीं होता इंटरैक्टिव टीचिंग के लिए। और बात करें अगर हम इन्फ्लुएंशियल की तो देखिए ये इंपॉर्टेंट तो है, लेकिन रेसिप्रोकल कम्युनिकेशन जो है ना ज़्यादा बेटर तरीके से डिफाइन कर रहा है सक्सेसफुल क्लासरूम इंटरेक्शन को इन्फ्लुएंशियल से ज़्यादा भी, तो इसलिए बी इसका करेक्ट आंसर होगा पारस्परिक। अब अगला क्वेश्चन है, which one of the following types of evaluation assesses the learning progress to provide continuous feedback to both teachers and students during instruction. यानी निम्नलिखित में से कौन सा प्रकार का मूल्यांकन निर्देश के दौरान शिक्षकों और छात्रों दोनों को निरंतर प्रतिक्रिया प्रदान करने के लिए सीखने की प्रगति का आकलन करता है? तो बताइए। पहला है प्लेसमेंट मूल्यांकन यानी प्लेसमेंट इवैल्यूएशन, दूसरा है रचनात्मक मूल्यांकन फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन, तीसरा है डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन यानी नैदानिक मूल्यांकन, और चौथा है समेटिव यानी योगात्मक। तो देखिए जब भी आप बात करते हो कि मूल्यांकन निर्देश के दौरान शिक्षकों और छात्रों के दोनों का निरंतर प्रतिक्रिया प्रदान करने के बारे में, तो वहाँ पर हमेशा याद रखिएगा कि दौरान पूछ रहा है तो ये होगा फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन। आपको मालूम है कि फॉर्मेटिव असेसमेंट या इवैल्यूएशन कब होता है, ये during the, during the teaching process होता है ना। पढ़ाने के दौरान अगर आप बच्चों का टेस्ट ले लेते हो, कुछ जो है यूनिट टेस्ट ले लेते हो, उनसे पूछ लेते हो कुछ, तो उससे ये पता चलता है कि हाँ उनमें क्या क्या जो है आपको जो है और करने की ज़रूरत है, उनमें जो है क्या क्या कमियां रह गई हैं, है ना। तो वो फीडबैक प्रोवाइड करता है टीचर्स को भी, स्टूडेंट्स को भी, स्टूडेंट को क्या बेटर करना है और टीचर को अपने पढ़ाने के तरीके में क्या अलग करना है, ये दोनों को ही बताता है। तो इसलिए फॉर्मेटिव इवेल्युएशन जो है वो क्या है, एक ऑनगोइंग प्रोसेस होता है और ये कंटिन्यूस फीडबैक प्रोवाइड करता है लर्निंग प्रोसेस के दौरान, तो इसलिए यही होगा रचनात्मक मूल्यांकन इसका करेक्ट आंसर। प्लेसमेंट इवेल्युएशन क्या होता है, इसको यूज़ किया जाता है जब आप स्टूडेंट्स को क्या कर रहे हो, कहीं प्लेस करना चाहते हो, जैसे मान लीजिए कि उसको आपके दिमाग में एक धारणा बैठाना है कि हाँ स्टूडेंट्स कहाँ यहाँ पर स्टैंड कर रहा है, उसका लेवल ऑफ लर्निंग क्या है, तो वहाँ पर आप प्लेसमेंट इवेल्युएशन करोगे, है ना, ताकि स्टार्टिंग लेवल ऑफ स्टूडेंट्स को डिटरमाइन कर पाओ, या ऑनगोइंग फीडबैक के बारे में बात नहीं करता। डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन ऑफकोर्स आपको पता है कि नैदानिक मूल्यांकन आप कब करोगे, जब आपको पता करना हो कि लर्निंग डिफिकल्टीज जो है वो कहाँ आ रही हैं, कैसे जो है उनको सही करना है, है ना। तो डायग्नोज करने के लिए जो है ना ये डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन कर, हम जो है निदान करने के लिए, डायग्नोज करने के लिए कि क्या-क्या जो है वो चीज़ें जो हैं वो रह जा रही हैं, डायग्नोज करें और फिर उसको ठीक करें।
और समेटिव आपको पता ही है कि एंड टर्म में होता है, इंस्ट्रक्शन के एंड में होता है, जब सारी चीज़ें खत्म हो जाती हैं, जब सिलेबस खत्म हो जाता है, उसके बाद जो आप असेसमेंट या एवेल्यूएशन करते हैं उसको समेटिव बोलते हैं। ये ओवरऑल अचीवमेंट को यहाँ पर असेस करता है, कंटिन्यूस प्रोग्रेस को नहीं, तो इसलिए रचनात्मक मूल्यांकन इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, which one of the following is a scaled down teaching situation. बताइए इनमें से कौन सी एक कम की गई शिक्षण स्थिति है, स्केल्ड डाउन टीचिंग सिचुएशन है। पहला है मैक्रो टीचिंग, दूसरा है टीम टीचिंग, तीसरा है कोऑपरेटिव टीचिंग और चौथा है माइक्रो टीचिंग। तो देखिए स्केल डाउन वर्जन, जब भी अभी आप अगर बीएड या डीएलएड किए होंगे तो आपको पता होगा जब आप ट्रेनिंग करते हैं, है ना, वहाँ पर, या, या फिर उसको हम कहते हैं कि माइक्रो टीचिंग करना। तो माइक्रो टीचिंग में क्या होता है, माइक्रो टीचिंग जो है ना वो स्केल डाउन टीचिंग अप्रोच ही है, जहाँ पर बहुत ही कक्षा का जो ड्यूरेशन है बहुत कम होता है, पाँच मिनट का ऐसे एक छोटा सा कक्षा लिया जाता है और उसमें ये सारी चीज़ें जो है ना कम कम टाइम में करके बताई जाती हैं। तो टीचर जो है ना एक स्पेसिफिक स्किल को कंट्रोल्ड सेटिंग में करता है, वहाँ पर रियल बच्चे नहीं होते हैं, वहाँ पे कंट्रोल्ड सेटिंग होता है, एक एक्सपेरिमेंटल ही मेथड की तरह ये होता है। तो इसलिए माइक्रो टीचिंग इसका करेक्ट आंसर होगा। ये स्केल डाउन टीचिंग सिचुएशन है, यानी एक कम की गई शिक्षण स्थिति होती है। कोऑपरेटिव टीचिंग में क्या होता है, यहाँ पर कोलाबोरेशन होता है टीचर्स के बीच में, तो टीचर्स आपस में कोलाबोरेट करके और चीज़ों को सिखाते हैं। जैसे कल हमने देखा था ना कि जो स्पेशल एजुकेशन के टीचर्स हैं, जो नॉर्मल टीचर्स हैं, ये दोनों आपस में जो है सहयोग करके कोऑपरेट करके और बच्चों को पढ़ा रहे हैं, वो कोऑपरेटिव टीचिंग हो गया। टीम टीचिंग में क्या होता है, टीम टीचिंग में अलग अलग टीचर्स जो है ना वो इन्वॉल्व होते हैं और वो पढ़ाते हैं, किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ा रहे हैं तो उस टीम में वर्क करते हैं वो, ताकि ओवरऑल अचीवमेंट जो है वो बच्चों का वो बेटर बनाया जाए। फिर मैक्रो टीचिंग में क्या होता है, यहाँ पर ज़्यादा ब्रॉड होता है, चीज़ें जो है ना सिनेरियोज जो है वो काफ़ी ब्रॉड होती हैं। मैक्रो टीचिंग जो है ना वो काफ़ी व्यापक स्तर पर होता है। तो ये है इसका करेक्ट आंसर, सूक्ष्म शिक्षण, याद रखिएगा। ये ट्रेनिंग के दौरान आपको देखने को मिला होगा। फिर देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, क्लास स्टैंड्स फॉर। क्लास का मतलब क्या है, तो देखिए ये वो क्लास नहीं है कक्षा वाला, ये जो है इसका फुल फॉर्म आपको यहाँ पे बताना है, है ना। तो क्लास जो है ना इसका जो फुल फॉर्म है वो है centre for literacy and studies in schools. ये फैक्ट है तो इसमें ज़्यादा वो नहीं करेंगे। तो देखिए डी, स्कूलों में साक्षरता और अध्ययन केंद्र, centre for literacy and studies in school, इसको अगर इस टाइप का कुछ पूछे ना फुल फॉर्म लिए तो उसमें आप इंग्लिश में ही देखा करिए। तो ये क्या है, centre for literacy and studies in schools, ये जो है ना स्टैंड करता है क्लास जो यहाँ पर लिखा हुआ है इसका फुल फॉर्म। वही अगर ये सारी हैं तो ये सारे ही इनकरेक्ट हैं। Complete literacy and studies in school और कंप्लीट लिटरेट्स एंड स्टूडेंट्स, ये सब जो है ना सही नहीं है। आगे बढ़ते हैं। Which one of the following is not a type of experimental method. बताइए इनमें से कौन सा एक प्रकार की प्रायोगिक विधि नहीं है, नॉट पूछ रहा है, याद रखिएगा। इस टाइप के क्वेश्चन में आपको तुरंत मार्क कर देना होगा कि नॉट पूछा है, ताकि आपके दिमाग में जो है ये चीज़ घूमती रहे। तो not a type of experimental method पूछ रहा है ना। पहला सिंगल ग्रुप एक्सपेरिमेंट, एकल समूह प्रयोग, दूसरा अवशिष्ट समूह प्रयोग, रेजिडुअल ग्रुप एक्सपेरिमेंट, तीसरा है समानांतर समूह प्रयोग यानी पैरेलल ग्रुप एक्सपेरिमेंट, और चौथा है तर्क संगत समूह प्रयोग यानी रेशनल ग्रुप एक्सपेरिमेंट।
तो जब हम बात करते हैं यहाँ पर not type of experimental method, एक ऐसा मेथड जो एक्सपेरिमेंटल इनमें से नहीं है, तो देखिए सिंगल ग्रुप एक्सपेरिमेंट क्या है, ये एक्सपेरिमेंटल मेथड का ही टाइप है, यहाँ पर एक ग्रुप इन्वॉल्व होता है, तो ये तो है। फिर रेजिडुअल ग्रुप एक्सपेरिमेंट क्या है, यहाँ पर जो है ना एक ग्रुप इन्वॉल्व होता है रेजिडुअल इफेक्ट्स के साथ, तो ये भी है। पैरेलल ग्रुप एक्सपेरिमेंट क्या है, पैरेलल ग्रुप एक्सपेरिमेंट जो है ना इसमें क्या होता है, कंपेयर करते हो आप रिजल्ट अलग अलग ग्रुप का, तो ये भी है। रैशनल ग्रुप एक्सपेरिमेंट जो है ना ये एक रिकॉग्नाइज एक्सपेरिमेंटल मेथड नहीं है, तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा तर्कसंगत समूह प्रयोग। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Which one of the following is not a non parametric test, बताइए इनमें से कौन सा एक गैर पैरामेट्रिक परीक्षण नहीं है। पहला है टी टेस्ट, दूसरा है साइन टेस्ट, तीसरा है काई स्क्वायर टेस्ट और चौथा है रन टेस्ट। इनमें से बताना है कि कौन सा एक गैर पैरामेट्रिक परीक्षण नहीं है, तो बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं देखिए, और ये एक्सपेक्टेड एमसीक्यू ही है और इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बार बार। आज का ये आखिरी प्रश्न है और मैं आशा करता हूँ ये सारे ही प्रश्न आपको आपके आगामी परीक्षा में बहुत मदद करने वाले हैं, आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड करने में बहुत मदद करने वाले हैं। और डेली आया करिए, डेली चैनल को आके चेक किया करिए कि आज का प्रैक्टिस सेशन आया है कि नहीं। डेली प्रैक्टिस सेशन आने वाला है, है ना। और आपसे मैं यही उम्मीद करता हूँ कि आप इन सेशन को बिल्कुल छोड़ेंगे नहीं, थोड़ा सीरियस हो जाइए। बहुत ही बड़ा एग्जाम जो है वो आप देने वाले हैं, तो उसके लिए आपको सीरियसनेस, डिसिप्लिन और परसिवरेंस इंपॉर्टेंट है। डेली उसी काम को करते रहिए डिसिप्लिन के साथ, है ना। देखिए इसका करेक्ट जो आंसर होगा वो होगा टी टेस्ट। पूछ रहा है नॉट, हमेशा याद रखिए इस टाइप के क्वेश्चन में मार्क कर लिया करिए। तो नॉट और नॉन पैरामेट्रिक, तो दो चीज़ अगर मैं आपको बताया ना मैंने कि अगर नेगेटिव और नेगेटिव आ जाता है तो ये पॉजिटिव हो जाता है। तो नॉट और नॉन पैरामेट्रिक मतलब ये पूछ रहा है पैरामेट्रिक टेस्ट के बारे में कि इनमें से पैरामेट्रिक टेस्ट कौन सा है। तो पैरामेट्रिक टेस्ट कौन सा है, टी टेस्ट है। साइन टेस्ट का स्क्वायर टेस्ट और रन टेस्ट नहीं है। देखिए टी टेस्ट एक पैरामेट्रिक टेस्ट है, इसको इस, क्यों क्या यूज किया जाता है इसका, तो देखिए मीन्स को कंपेयर करने के लिए यूज किया जाता है, कंपेयरिंग मीन्स, तो टी टेस्ट हो गया। साइन टेस्ट जो होता है ना ये नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट होता है, इसको मीडियन डिफरेंस को मेजर करने के लिए यूज किया जाता है, तो ये मीडियन डिफरेंस के लिए यूज होता है, ये एक नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है। काई स्क्वायर टेस्ट भी एक नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट होता है, इसको कैटेगोरिकल डेटा को जो है यहाँ पर टेस्ट करने के लिए यूज किया जाता है, है ना। तो ये हो गया आपका कैटेगोरिकल डेटा, इसके लिए काई स्क्वायर टेस्ट हो गया, ये भी नॉन पैरामेट्रिक है। और रन टेस्ट क्या है, एक नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट होता है, इसको सीक्वेंस को एग्जामिन करने के लिए यूज किया जाता है। तो ये जो है ना इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा टी टेस्ट। तो I hope कि आज के इन सभी प्रश्नों से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा।
और जितने भी आपके ये सारे हमने प्रश्न यहाँ पे सॉल्व किए हैं वो क्लियर हो गए होंगे। जो भी आपके डाउट रह जाए तो आप या तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप जो है ना ग्रुप में भी पूछ सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में अगर आप हैं डिस्कशन ग्रुप में तो आप वहाँ पे पूछ सकते हैं। इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं और मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। रोज़ आइए और डेली इन प्रैक्टिस सेशंस को अटेम्प्ट करिए। लाइक कर देंगे इस वीडियो को तो यूट्यूब इस काम को और लोगों तक पहुँचाएगा, हमें भी मोटिवेशन मिलेगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद।